सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएँ बेल आइकन, जिससे आप पाएँगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ मनोकामनाएँ पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को शुक्र पर्वत के विषय में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला रहूँगा और यहाँ पर सीधी रेखाओं के विषय के साथ साथ आड़ी रेखाओं का क्या प्रभाव आपके जीवन में पड़ने वाला है उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। तो यहाँ पर जिस किसी के भी हाथ में शुक्र पर्वत पर सीधी खड़ी रेखाएँ अधिक होती हैं तो ऐसे जातक सच में बहुत ज़्यादा धनवान, दौलतमंद, यशस्वी या उन्नति करने वालों में से होते हैं। क्योंकि शुक्र पर्वत यहाँ पर पहले ये समझ लीजिए क्या दर्शाता है। शुक्र पर्वत आपके दाम्पत्य जीवन, आपके शारीरिक जीवन, शारीरिक सुख, आपके जीवन शैली, प्रेम, दुलार, प्यार, किसी भी तरह की इच्छा, मनोकामना, किसी भी तरह की आदत, आपके अंदर किस तरह की एनर्जीज हैं उसको आपके सौंदर्य से लेकर के आपके शरीर के गठन या शरीर की आकृति तक भी शुक्र यहाँ पर दर्शाते हैं। शुक्र की स्थिति इस बात को दर्शाती है कि आपके बच्चे कितने होंगे, आपका मैरिड लाइफ कैसा रहने वाला है, आपके अंदर चमक कितनी रहने वाली है, आपके अंदर जीवन ऊर्जा कितनी रहने वाली है। इसके अलावा जितने भी मटेरियलिस्टिक थिंग्स होती है, जैसे अच्छा गाड़ी, घर, संपत्ति, संपदा, मान-सम्मान या किसी भी तरह का रॉयल्टी, ये सारी चीज़ें भी हमको शुक्र से ही पता चलती है। कितने व्यक्ति के अफेयर होंगे, रिलेशंस रहेंगे, किस तरीके के रिलेशंस रहने वाले हैं, रिलेशन से लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा, मैरिड लाइफ इसी के बिहाफ पे कैसी रहेगी, किस रिलेशन से किस तरीके का सपोर्ट मिलेगा, ये सारे कॉम्बिनेशन भी हमको शुक्र से पता चलते हैं। इस विषय में जो और अधिक जानकारी रहेगी वो आने वाले कुछ वीडियोस में आएगा, लेकिन जो मेन बात है कि पहली वो चिन्ह या वो रेखाएँ जो सच में बहुत ज़्यादा भाग्यशाली बनाती है, दौलतमंद या भाग्यवान व्यक्ति को बनाती है, उस बारे में मैं बताएँगे। फिर इसी के विपरीत आड़ी रेखाओं की भी जानकारी दी जाएगी। तो पहली बात कि शुक्र पे अगर आपकी सीधी खड़ी रेखाएँ ज़्यादा हैं तो इसका सीधा मतलब ये है कि आपको आपके अपने लोगों से बहुत ज़्यादा सहयोग जीवन में मिलने वाला है। अब वो चाहे आपके फैमिली मेम्बर्स हों, फ्रेंड्स हो, कलीग्स हों, आपके पार्टनर हों, सभी का आपके जीवन में सहयोग बहुत अच्छा रहेगा अगर यहाँ पर वास्तव में रेखा ज़्यादा अच्छी है, यानी सीधी खड़ी रेखाएं ज़्यादा अवेलेबल है, जैसे ज़्यादा अवेलेबल होना यानी चार से पाँच या इससे ज़्यादा रेखा होना। तो आप जैसे जातकों का दूसरों का जो गाइडेंस मिलेगा वो बहुत अच्छा मिलेगा, या दूसरों का साथ बहुत अच्छा आप जैसे जातकों को मिलेगा और दूसरों के साथ किस कारण ही आप उन्नति करेंगे। हथेली में दो क्षेत्र ऐसे हैं जो दूसरों के साथ को दर्शाते हैं, एक तो शुक्र हो ही गया और एक यहाँ पर आपका चंद्र की भाग्य रेखा भी हो गई। ये भाग्य रेखा व्यक्ति को दूर जाकर रसाती है, बसने में मजबूर करती है, तब प्रगति देती है। लेकिन इस तरीके के जब शुक्र पर सीधी खड़ी रेखाएँ हों तो समझ जाइए आप सच में बहुत भाग्यशाली हैं, क्योंकि आपको बिना मांगे बहुत ही बेहतरीन तरीके का सहयोग सभी से मिलने वाला रहेगा और आपको इस चीज़ का एहसास भी नहीं होगा कि, कि किस हद तक लोग आपका सहयोग कर रहे हैं और ये आपके सबसे क्लोज वन से रहने वाले रहेंगे।
दूसरी इसमें अच्छी बात ये देखने को मिलती है कि जिनकी सीधी खड़ी रेखाएँ ज़्यादा होती हैं, इनके अंदर एनर्जी बहुत अच्छा होता है और ऐसे जातक अपने किसी भी तरह की इच्छा को पूर्ण करने के लिए किसी भी हद की मेहनत या किसी भी हद तक प्लानिंग्स या हार्डवर्क या डेडिकेटेड वर्क करते हुए देखने को मिलते हैं। यानी इन सारी बातों का एक ही जड़ है, वो ये है कि यह सीधी खड़ी रेखाएँ फुलफिलमेंट ऑफ डिज़ायर रिप्रेजेंट करती हैं, यानी इच्छाओं की पूर्ति। वो इच्छाओं की पूर्ति खुद के मेहनत पराक्रम से कभी हो या ना हो, लेकिन दूसरों के सहयोग से हो जाएगी। ऐसे जातकों को बस बताने की देरी होती है अपने फ्रेंड, कलीग्स या लव्ड वंस में कि इस तरह की नीड से इस तरह की रिक्वायरमेंट है या इस तरह की इच्छा मनोकामना है, वो निश्चित ही कुछ समय के अंतराल में पूर्ण होता हुआ दिखाई देता है। ऐसे जातकों के पार्टनर बहुत ही ज़्यादा केयरिंग, लविंग या डेडिकेटेड भी देखने को मिलते हैं, इसलिए मैरिड लाइफ के लिए भी ये कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। तीसरी इसमें सबसे अच्छी बात यह होती है कि इनके जीवन में इनके जो गोल हैं वो इतने बड़े होते हैं या इच्छाएँ इतनी बड़ी-बड़ी होती हैं कि जीवन में छोटी-मोटी बातों पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते। जैसे कौन व्यक्ति इनके बारे में किस तरीके का भाव रख रहा है, क्या कमेंट कर रहा है, क्या सोच रहा है, इनसे इनको बहुत ज़्यादा मतलब नहीं रहेगा। आप इनके मुंह पे जा कर के इनके विपक्ष में दस बातें कह दीजिए, ये ऐसे लोग वहाँ से हंसते हुए निकलते बनेंगे, क्योंकि इनको उन सारी चीज़ों से मतलब है ही नहीं। इनको अपना टारगेट पता है, गोल पता है, एम पता है, डिज़ायर, एम्बिशंस पता है। बस उस हद, उसके बीच में अगर कोई चीज़ आएगी तो उसको सुधारेंगे, उस पर ध्यान देंगे, अन्यथा किसी चीज़ पे ध्यान नहीं देंगे। और वैसे भी लोगों की कमी होती नहीं है इनके जीवन में, तो इसलिए भी बहुत ज़्यादा दूसरे लोगों को तवज्जो या उनके राय को तवज्जो नहीं देते हैं। तो यहाँ पर ये इस बात को कंफर्म करता है कि अगर आपकी हथेली में सीधी खड़ी रेखाएं शुक्र के ऊपर ज़्यादा है तो ऐसे जातक किसी भी व्यक्ति के राय से, दुर्व्यवहार से या टोंट से बिल्कुल प्रभावित नहीं होते। और अगर इनके जीवन में वास्तव में ऐसे लोग हैं जो इनकी बुराई कर रहे हैं या टांग खींच रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, वो लोग ऑटोमेटिकली पीछे हट जाएंगे, क्योंकि ये रिस्पॉन्स ही नहीं करेंगे उनको, क्योंकि ये ऐसे जातक अपनी एनर्जीज को बहुत मेंटेन करते हैं, इधर उधर वेस्ट नहीं करते। शुक्र सबसे मेन कारक होता है हमारे सीमन का, हमारे रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, हमारे तमाम तरह के प्लेजर की फुलफिलमेंट का। तो यहाँ पर जब ऐसी सीधी खड़ी रेखाएं हों तो ऐसे व्यक्ति का कितना भी प्लेजर हो वो फुलफिल होता है। ये गॉड गिफ्टेड साइन होता है प्लेजर के विषय में। अब अगर इसी के विपरीत में आपके यहाँ पर जो आड़ी रेखाएं हैं उसकी अवेलेबिलिटी हो गई, आड़ी रेखाएं जो नॉर्मली अधिकतर मामलों में देखने को मिल ही जाती है, और ये अगर चार पाँच से ज़्यादा है या सीधी खड़ी रेखाओं से कम है तो इसका प्रभाव नकारात्मक होता है। ये एनर्जी ड्रेन करने वाली लाइन होती है, यानी आपके अंदर की ऊर्जा को ख़त्म करने वाली रेखाएं इसे कहा जाता है। अब ऊर्जा कैसे आपके अंदर होती है? आपके अंदर स्वास्थ्य ऊर्जा है, जीवन शैली की ऊर्जा है, किसी काम को करने की ऊर्जा है, किसी काम के रिगार्डिंग इच्छा पूर्ति के लिए जो एक तरीके का जुनून चाहिए, उत्साह चाहिए, उसकी ऊर्जा है। तो ऐसे जातकों का गलत संगत आदत लोग लगने की हंड्रेड परसेंट संभावनाएं हो जाती हैं अगर यहाँ पर आड़ी रेखाएं ज़्यादा हैं। तो ऐसे जातक अपना एनर्जी कैसे वेस्ट करेंगे? किसी भी तरह का गलत आदत डाल करके, जैसे ड्रिंकिंग, स्मोकिंग, ओवर ईटिंग। और सबसे जो कॉमन आदत देखने को मिलती है अप्रोक्स टीन एज से लेकर के ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सेवन के एज के मिड में, वो होता है मैस्टरबेशन। और उसमें एनर्जी बहुत ज़्यादा ही ड्रेन होती है, बहुत ही डिस्टर्ब होती है, क्योंकि बहुत ही प्योर खून और बहुत ही बड़े अमाउंट के खून से सीमन बनता है। तो ऐसे अगर कॉम्बिनेशन है तो ये कॉम्बिनेशन व्यक्ति को irritate, frustrated, aggressive, directly indirectly बनाएगा। ऐसे जातकों का हमेशा जीवन में नकारात्मक पॉइंट ऑफ व्यू देखने को मिलता है अपने पार्टनर को लेकर के, किसी भी तरह के रिलेशंस को लेकर के। और ऐसे जातकों का रिलेशन हमेशा डिस्टर्ब होता रहता है। इनको कभी अपनों से धोखा मिल जाएगा, कभी ये लोग अपनों से अनसेटिस्फाइड हो जाएंगे, कभी यही धोखा दे देंगे। तो ये सारे कॉम्बिनेशन क्या कर रहे हैं, आपकी एनर्जी को डिस्टर्ब कर रहे हैं। अब वो एनर्जी जो सीधी खड़ी रेखा वाला व्यक्ति वो कहाँ लगा रहा है, अपने गोल में, अपने प्लेजर के फुलफिलमेंट में या किसी भी तरह की डिज़ायर में। आपका यहाँ पर एनर्जी कहाँ लग रहा है, जीवन में कमियाँ निकालने में, जीवन में कमियों को पूरा करने में। ऐसे जातक पहले अपना स्वास्थ्य खराब करते हैं, जीवन खराब करते हैं, फिर उसी स्वास्थ्य को ठीक करने के लिए उसके रिगार्डिंग पढ़ते हैं या नए नए हथकंडे अपनाते हैं या शॉर्टकट अपनाते हैं या स्वास्थ्य के विषय में फिर ध्यान देते हैं। तो इस तरह की रेखाएं अगर अधिक है, बहुत अधिक है, तो फिर ये दिक्कत वाला मामला है। लेकिन अगर यहाँ पर सिंपल एज that कुछ ही रेखाएं मौजूद है, जैसे मान के चलिए कि तीन से चार रेखाएं ही मौजूद है, तो ये उतना नकारात्मक तत्व इस विषय को लेकर के नहीं देगा। दूसरी बात इसमें यह होती है कि ऐसे जातक दूसरों से बहुत जल्दी इन्फ्लुएंस होते हैं, दूसरों के बातों से। लाख किसी ने अच्छी बात की हो, तारीफ़ की हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। किसी ने, एक व्यक्ति ने भी अगर इनके विपरीत बात कह दी या टोन मार दिया या किसी तरह से विपक्ष में आ गए, तो उनको लेकर के बहुत ज़्यादा नेगेटिव या सीरियस ऐसे जातक हो जाते हैं। सिर्फ ये पॉइंट ऑफ व्यू उनका लोगों की राय को लेकर के नहीं होता, लाइफ को भी लेकर के होता है। अगर कुछ भी थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव हुआ, गलत हुआ, संघर्ष हुआ, तो कहीं ना कहीं बहुत अफेक्ट हो जाते हैं। तो ऐसे जातक वाले हमेशा ओवर थिंकर, नेगेटिव थिंकर देखने को मिलते हैं। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है जब किसी के शुक्र पे सीधी रेखाएं आप देखें और वहीं आड़ी रेखा देखें। अब अगर यहाँ पर आप रेखा ही नहीं देखें, जैसे बहुत रेयर ही ऐसे केस होते हैं जिसमें यहाँ पर किसी भी तरह की कोई भी रेखा नहीं है, जैसे बहुत ही रेयर लाइन से, जैसे एक आड़ी रेखा हो गई, एक दो सीधी खड़ी रेखा हो गई, तो इसका सीधा मतलब ये है कि ऐसे जातकों को दूसरों से अब फ़र्क पड़ ही नहीं रहा है, चाहे अच्छा हो या बुरा हो। और अगर यहाँ पर रेखाएं बहुत कम है और ये पर्वत अगर उभरा हुआ है, तो इसका सीधा मतलब ये है कि ऐसे जातकों को दूसरों की सपोर्ट की ज़रूरत है ही नहीं, ये लोग खुद बने हैं दूसरों को सपोर्ट देने के लिए। तो ये जो शुक्र पर्वत है उसके विषय में सिर्फ पाँच प्रतिशत तक की जानकारी है। इस जानकारी को आधार बना करके किसी भी तरह का निर्णय लेना या बहुत ज़्यादा गहन अध्ययन करना या किसी के विषय में अपनी धारणा बनाना गलत है। इसके बारे में पर्याप्त ज्ञान आपको आने वाले कुछ वीडियोस में दिया जाएगा, उसके बाद आपके सामने पूरा रिजल्ट निकल के आएगा, जिसमें आपको ये भी बताया जाएगा कि आपके जीवन में पार्टनर कब आने वाले हैं, रिलेशंस कब होने वाला है, स्वास्थ्य कब खराब होगा, स्वास्थ्य कब ठीक रहेगा, किस तरीके का भाग्य यहाँ पर है जो दर्शा रहा है कि आप, आपको किस व्यक्ति के द्वारा जो सहयोग है या किस व्यक्ति के आने से जीवन में प्रगति होगा। तो उसके लिए इंतज़ार करें, तब तक अपना अनुभव इस विषय को लेकर के ज़रूर साझा करें। तब तक आप सब अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।